हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप chrome ki history kaise delete करें, how to delete google chrome history. तो chrome browser के हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले google chrome browser को ओपन कर लेना है। तो जैसे आप chrome browser को ओपन करते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। Chrome ki history को डिलीट करने के लिए आपको टॉप पे थ्री डॉट वाला ऑप्शन दिए, आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है हिस्ट्री, तो आपको हिस्ट्री पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप हिस्ट्री पे क्लिक करोगे एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो फ्रेंड देख सकते हो हमारा यहाँ पे chrome browser पे हिस्ट्री शो कर रहा है। तो chrome browser को हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है my activity dot google dot com, तो आपको my activity dot google dot com पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप माई एक्टिविटी पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा my activity, my Google activity. तो यहाँ पे आपको मैनेज बाय सर्विस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको chrome देखने को मिल जाता है, तो आपको chrome को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे आप chrome पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा। देन यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा google chrome history. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो नीचे की तरफ हमारा chrome browser का हिस्ट्री देखने को मिल जाता है। तो chrome browser के हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है डिलीट, तो आपको डिलीट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप डिलीट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको फोर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, delete to date, delete custom range, delete all time. तो chrome browser की हिस्ट्री को हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए आपको डिलीट ऑल टाइम पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप डिलीट ऑल टाइम पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Confirm you would like to delete the following activity, delete now. तो आपको नीचे की तरफ आ जाना है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है कैंसिल डिलीट, तो आपको डिलीट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप डिलीट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, डिलीशन कंप्लीट। तो आप भी इसी तरीके से chrome browser का हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हो। देन यहाँ पे आपको गॉट इट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको गॉट इट पे क्लिक कर देना है। तो जिससे आप गॉट इट पे क्लिक करोगे सो फ्रेंड देख सकते हो हमारा chrome browser का हिस्ट्री डिलीट हो चुका है। तो आप भी इसी तरीके से chrome browser का हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हो परमानेंटली। तो अभी आपको मैं chrome browser ओपन करके दिखा देता हूँ। देन आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। तो जिससे आप थ्री डॉट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको हिस्ट्री वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको हिस्ट्री पे क्लिक कर देना है। तो जिससे आप हिस्ट्री पे क्लिक करोगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा हिस्ट्री अभी भी शो कर रहा है। तो हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है clear browsing, clear browsing history पे क्लिक कर देना है। देन आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा clear browsing data, time range, all time. Then यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया है क्लियर डाटा, तो आपको क्लियर डाटा पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लियर डाटा पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, also clear data from this site. Then यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया है क्लियर, तो आपको क्लियर पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लियर पे क्लिक करोगे ये आपको शो करेगा क्लियरिंग ब्राउजिंग डाटा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। सो फ्रेंड देख सकते हो हमारा जो डाटा है क्लियर हो चुका है, क्लियर chrome डाटा। देन यहाँ पे आपको ओके गॉट इट पे क्लिक कर देना है। तो जिसे आप ओके गॉट इट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा हिस्ट्री परमानेंटली डिलीट हो चुका है। तो आप भी इसी तरीके से गूगल chrome ब्राउजर का हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हो परमानेंटली 2023 में। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।